Hello friends, welcome to the channel homeo gardening. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे केमिकल पेस्टिसाइड से होने वाले मधुमक्खियों में दुष्परिणाम के बारे में और होम्योपैथिक दवाइयों से उन्हें कैसे कम किया जा सकता है या नियंत्रित किया जा सकता है। देखिए, केमिकल पेस्टिसाइड का सबसे बड़ा दुष्परिणाम तो किसानों के लिए होता है। जब वो अपने खेत में किसी भी केमिकल का स्प्रे करते हैं तो जो मधुमक्खियाँ होती हैं वो उस केमिकल को पसंद नहीं करती, क्योंकि वो केमिकल पेस्टिसाइड उनके लिए नुकसानदेह होता है, जिस वजह से जिस भी फसल में या खेत में केमिकल पेस्टिसाइड स्प्रे होता है वहाँ पे मधुमक्खियाँ आना पसंद नहीं करती। मधुमक्खियाँ नहीं आती या मित्र कीट नहीं आते तो वहाँ पे पॉलिनेशन की जो प्रक्रिया है वो पूरी नहीं होती, जिस वजह से जो भी फसल की प्रोडक्शन है उसमें भारी मात्रा में नुकसान उठाना पड़ता है। दूसरा नुकसान मधुमक्खी पालकों को होता है। आजकल मधुमक्खी पालकों की सबसे बड़ी समस्या ये है कि जिस भी खेत में जहाँ पे वो आसपास में मधुमक्खी पालन करते हैं, अगर उसके आसपास कोई बगीचा या खेत है और उसमें किसी केमिकल पेस्टिसाइड का स्प्रे किया जाता है तो उनकी जो मधुमक्खियाँ हैं वो मरनी शुरू हो जाती हैं, जिस वजह से उनकी शहद की प्रोडक्शन में बहुत भारी नुकसान होता है। मक्खियों में जो है पैरालिसिस होना शुरू हो जाता है, मेमोरी लॉस, उनकी याददाश्त ख़राब हो जाती है, उनकी जो बॉडी है वो ठीक से काम नहीं करती, तो शहद बनने की जो प्रक्रिया है उसमें कमी आ जाती है, प्रोडक्शन में कमी आ जाती है, तो जो मधुमक्खी पालक हैं उन्हें काफ़ी नुकसान होता है। और मधुमक्खियों से जो और भी फाइनल प्रोडक्ट्स बनते हैं उनमें जो है कंटेमिनेशन होती है। तीसरा नुकसान ये होता है केमिकल पेस्टिसाइड स्प्रे करने का कि एक varroa_mites होता है, जिसे हिंदी में varroa_mites भी बोलते हैं, जो कि मधुमक्खियों का सबसे बड़ा दुश्मन है या मधुमक्खी पालकों का सबसे बड़ा दुश्मन है। ये एक पैरासाइट होता है, तो ये भी केमिकल पेस्टिसाइड अगर ज़्यादा स्प्रे किए जाएं तो उसकी वजह से ही जो मधुमक्खियों की कॉलोनीज़ होती हैं वहाँ पहुँच जाता है, उनकी बॉडीज़ के ऊपर चिपक के उन्हें वीक कर देता है, पैरालिसिस कर देता है, उनका मेमोरी लॉस कर देता है, मधुमक्खियाँ जो हैं वो मरनी शुरू हो जाती हैं। तो अब हम बात करेंगे कि होम्योपैथिक मैनेजमेंट कैसे की जाए। देखिए, होम्योपैथी में एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। मेडिसिन की पिक्चर ऊपर आपको स्क्रीन पे दिख रही है, नक्स वोमिका थर्टी, ये आपको थर्टी पोटेंसी में लेनी है। तो इसको यूज़ कैसे करना है, ये आपको स्प्रे करनी है half M L in per litre of water. Half M L दवाई आपको एक लीटर पानी में मिक्स करनी है। इसी रेशियो में आपको स्प्रे मिक्सचर बनाना है और अपनी फसल पे स्प्रे कर देनी है। तो अगर आपके खेत में मधुमक्खियां नहीं आ रही केमिकल पेस्टिसाइड की वजह से, तो जैसे ही आप मेडिसिन स्प्रे करेंगे उसके बाद देखेंगे आप कि जो केमिकल पेस्टिसाइड का जो कंटेमिनेशन है वो ख़त्म हो जाएगी और आपके खेत में वापस से मधुमक्खियां आनी शुरू हो जाएंगी। अगर आप बी कॉलोनीज़ में स्प्रे कर रहे हैं या मधुमक्खी पालक इसे यूज़ करना चाहते हैं तो जिसमें वो बी कीपिंग करते हैं उसमें भी हाफ एम एल मेडिसिन जो है वो एक लीटर पानी में मिक्स करके स्प्रे कर दें और आप देखेंगे कि जो मक्खियों के ऊपर varroa_mites है वो भी धीरे-धीरे जाना शुरू हो जाएगा। मतलब आपको फ्रीडम मिल जाएगी, पूरी छूट मिल जाएगी varroa_mites से, और जो वीकनेस आई है मधुमक्खियों में वो भी ठीक हो जाएगी। उनकी रेजिस्टेंस जो है, इम्यूनिटी पावर जो है वो बढ़ जाएगी मधुमक्खियों की, और मधुमक्खियां जो हैं आपकी वापस से हेल्दी होना शुरू हो जाएंगी। जो varroa_mites की वजह से उनकी पॉपुलेशन कम हो रही थी या केमिकल पेस्टिसाइड की वजह से उनकी पॉपुलेशन कम हो रही थी, वो पॉपुलेशन वापस से बढ़नी शुरू हो जाएगी। ये मेडिसिन की आप टोटल चार एप्लीकेशंस कर सकते हैं। अगर आपके varroa_mites का अटैक ज़्यादा है तो आप दो-दो दिन के गैप में चार एप्लीकेशंस कर सकते हैं। अगर आप प्रिवेंशन के लिए देना चाहते हैं तो एक ही स्प्रे काफ़ी है। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.